गाओ तवेला गड़ी में यहाँ पर मौझूद सभी हमारे बड़े बुज़ूर्ग माताएं बेहने भाई आप सभी को नमश्कार आज इंजनियर साब की वज़े से पहली वार मेरा इस गाओ में आना हुआ और मैं दिल की गहराईयों से आप सभी का धन्यवाद देना चाहती हूँ खास तोर पर इंजनियर साब का की उन्होंने मुझे यहाँ पर मुझे यह सौभागये दिया कि मैं आप सब के बीच आ सकूँ हमारा शेत्र भले अलग है लेकिन मेरे पिताजी का लगाओ बागपच दिले से रहा है यहाँ पर उन्होंने एक कारोबार भी जोड़ा था कुछ वक्त पहले और लगातार लोगों से मिलने जुलने का उनका जो प्रयास और लगन रहती थी तो उसमें बागपच दिले के भी कई ऐसे गनमान्य लोग हैं जिनसे उनका लगातार संपर्क रहता था तो भले ही शेत्र दूर है लेकिन दिल से आप लोग दूर नहीं है आप लोगों का हमेशा आशरवाद और प्यार मेरे पुरे परिवार को मिला है आज जिस उपलक्ष में हम लोग यहां पर मौझूद हैं हमारे इंजिनियर अविंदर सिंजी अपनी ड्यूटी पूरी करके आज अपना जीवन समाज को समर्पित करने के लिए उन्होंने यह जो पहल करी है जो कार्यकरम किया है यह बहुत ही खुबसूरत कार्यकरम है मैं दिल से उनका धन्यवाद दूंगी और अगर समाज का हर व्यक्ति इनसे प्रेणा लेकर इसी तरीके से लगन के साथ अपनी ड्यूटी करें और उसके बाद भी अगर यह लगन रखें कि वो समाज को कुछ वापस देना चाहते हैं समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं तो हमारे बड़े हैं आपसे हमें मार्ग दर्शन की भी उमीद रहेगी मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि आप से जो हमें आशरवाद मिला है और यहाँ पर आपका हमारा परिवार का रिष्टा है तो जैसा भी हमारे लायक जो भी काम होगा आप मुझे जरूर बताइए आपके इस लक्ष में हम लोग आपके साथ खड़े हैं हमारी तरफ से जो भी आपको जरूरत पड़ेगी आप से कंदे से कंदा मिला कर हम आपका सहयोग करेंगे और मैं यह भी बताना चाहती हूँ कि मेरा जो चुनाओ था वो एक वक्त के बाद बहुत मुश्किल कड़ी पे आ गय और तभी मेरी डाडस बंदी थी कि ऐसा नहीं है समाजिक गटबंधन जोडना जरूरी है बड़े नेताओं के गटबंधन तो बंते बिगड़ते रहते हैं अगर समाजिक जुड़ाओ रहेगा तो हर मुश्किल नमासान कर सकते हैं तो अंकल जी का भी बहुत बहुत शुक् जी इसे लेगा चोटो से भूट